मैं कुछ खाऊं शुरुवात से महाभारत काल में भी जिन्दा थे इनके अस्दित्र को हम प्रेता यूग से जानते हैं कहा जाता है कि महाभारत की लड़ाई से पहले हनुमान जी पांड़ों से मिलने आये थे पौराने कधाओं के अनुसार हनुमान जी को अमर्ता का वर्दान प्राप्त था धारने ग्रंथों की बात करें तोहां में उनमें हिंदु धर्मों के भगवानों के वापस स्वर्ग में जाने का वर्णन मिलता है लेकिन शेश रहते है हनुमान जी जिनके मर्ने या वापस स्वर्ग में जाने की बात किसी भी ग्रंथ में देखने को नहीं निफ्ती इस बात को तोहराने की जरूरत नहीं है कि भगवान हनुमान आमर्त थे कुछ महान लोगों ने उनके दर्शन करने की बात भी कही है जिसमें रिश्री माधवा चाये तुलसी दास, स्वामी राम दास और राखवेंद्र स्वामी जैसे महापुरुष शामिल है हनुमान जी को मानने वाले लोग कहते हैं कि हनुमान जी हर उस जगह पर मौजूद है जहां उनके भक्त उन्हें बुलाते हैं उन्हें याद करते हैं और हनुमान जी हर उस जगह आ जाते हैं जहां उन्हें सच्छे दिल से पुकारा जाता है वहीं दुनिया भर में कई ऐसी जगहे हैं जहां ऐसे पैरों के निशान पर देख कर पता चलता है कि कोई ऐसा जी मौजूद है जो आकार में बेहत विए ज़िए अलग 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 देशों में इस तरह के विशाल का पैरों के निशान काफी संख्या में पाए गए है और है को बेहिए अई जिसक क का शूरी काफी विशाल रहा होगा अमेरिका में कंछी लोगों काफी बार एक विशाल का जीन को धुर्मते देखने की बाग वार कर forces कर दी अब catches पह溜 rất ट comigo इसके अलावा चींकी हनुमान जी आज भी हमारी धर्ती पर हमारी बीच मौझूद है इस बास किया हनुमान अभी भी है क्या जहां चंद्री आदिवासियों ने हनुमान जी थे बहुत सेवा की वहां से वापस दोड़ते वक्त उनकी भक्ती और सेवा से खुश्पू कर हनुमान जी ने इस कबीले के लोगों को प्रम्भल ज्यान का बूद कराया और उन्हें ये बचा दिया कि वे हर 41 साल बात उनके कब कि जब भी तुम मेरे दर्शन करना चाहो तब ये मंत्र पढ़ना मैं पलत जपकते ही आ जाओंगा पर उनकभीले वालों ने हनुमान जी से पूछा कि यदि ये मंत्र किसी और के हाथ लग गया और वो इसका गलत इस्तिमाल करने लगा तब क्या तब हनुमान जी ने उनसे क कि ये मंत्र सिर्फ उस इंसान के लिए काम करेगा जिसको अपनी आत्मा का मुझसे जुड़े रहने का एहसास होगा और जहां ये मंत्र पढ़ा जाएगा जहां से 980 किलोमीटर तक ऐसा कोई भी इंसान नहीं होना चाहिए जो मुझ में सच्छा विश्वास ना रखता संगलों में वहारी समाच से एक्तम दूम है इनका रहन सहन और पहनावा और भाषा भी प्रच्छित भाषा से एक्तम अलग है सेतु संगठन के अनुसार इसका विलाई या आधिवासी समुवों को मातंग लोगों का समाच कहा जाता है इस समुदाय पर लोगों का ध्यान त संगली जीवन शहली अपनाई और इनसे संपर्कसादना शुरू किया संपर्कसादने के बाद उन समुद से उन्हें जो जानकाई मिली उसे विचानकर हैरान रह गई दरसल ये अजीव कतिविधिया एक पूजा का हिस्सा थी जो हर एक तालिस साल में हनुमान जी के आने पर की जाती थी और ये लोग इस अजीव एक्जिविटी को इसलिये करते थे क्योंकि हनुमान जी उस समय उनके साथ थे सिर्फ कभीले वाले उनको देख सकते थे से तु अनसार इन आदिवासियों के मुखिया बाबा मातंग ने हनुमान जी के द्वारा उस प्रवास के दौरा किये गए हर कारियर और उनके बार पूले गए प्रतिक शब्द का एक एक मिनिट का फेवरेंट अपनी एक पुस्तिका में नोट किया है हनुमान जी सताइस मैं दो हजार चौदा में कमीने वालों को आपको आपको देख यहां से चलिए और इसके बार इसके तालेस सार बार यानिकि ओडू हजाब देख यह पुस्तिका अब सेतु एशिया नाम के एक धार्मिक समिठन के पास है और वो लोग इस मुस्तप को पिदूरु करवर की तलहटी में स्थित अपने आश्रम में समझ कर इसका आधुनिक भाशाओं में अनुवार करने में जूटें पूर है आफी समय लग रहा है तो इसको आज के एपसोड में बस इतना ही